तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया। जब भी इस गाने को आप सुनते होंगे, जो महसूस करते होंगे, जो आंखों के सामने अभिनेत्री आपको नजर आती होगी, वो इस वक्त हमारे साथ लाइव मौजूद हैं। दीप्ति नवल जी का जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए। साहित्य आज तक के इस मंच पर आपका बहुत स्वागत है। वैसे तो फिल्मों की बहुत लंबी फहरिस्त है, लेकिन कुछ ऐसी फिल्में जो हम सब के दिल के बेहद करीब रही हैं, उनका नाम लेना बेहद ज़रूरी है।
Thank you.
आपको बताते चले, चश्मे बद्दूर हो, साथ साथ हो, कथा, अंगूर, हिप हिप हुर्रे, अनकही जैसी तमाम बेहतरीन फिल्में जिनको एक अदाकारा के रूप में न सिर्फ आपने अभिनय किया बल्कि उनको जिया है। आपका बहुत स्वागत है मैम। लेकिन इस वक्त आप एक अलग अंदाज में हमारे सामने हैं, क्योंकि 1981 से किताबों को लिखना आपने शुरू किया।
जी, या।
अदाकारा के साथ ही साथ एक लेखक, एक कवित्री के तौर पर भी अपनी बड़ी और गहरी पहचान बनाई। कैसे आप याद करना चाहेंगे? और आपकी जो सबसे अभी लेटेस्ट, अ, बुक है a country called childhood, जिसमें आपके बचपन के बारे में बहुत सारी बातों की जानकारी हम सबको मिलती है, इसके बारे में कैसे बताएंगे आप?
जी, बस ये किताब है जो मेरी एक, ये चौथी किताब जो है, ये एक मेमोर है, not autobiography but memoir.
जी
इसमें जो मेरे बचपन की मेरी यादें हैं, जिस तरीके से मैं, मैंने जिया है बचपन, जिस, जिन चीज़ों से प्रभावित हुई और जो आसपास का माहौल उस वक्त का था, which is late fifties और early and all of sixties, तो वो जो पीरियड था वो मैंने एक तरह से इस किताब में उसको रिक्रिएट किया है।
बिल्कुल।
नॉट जस्ट कि एक तो होता है ना कि आप बताते हैं कि बचपन में हम ऐसे करते थे, वैसे करते थे, वो बताने की बजाय मैंने, मेरी ये कोशिश रही है कि मैं जो रीडर है उसको अपने साथ ही शामिल करके, अपने साथ ही उंगली पकड़ के ले जाऊं और वो बचपन का जो मेरा पूरा माहौल है वो उनको सब दिखा दूं कि कैसे रहा।
बचपन में जाने के लिए तो फिर बचपन की यादों को सिर्फ ताज़ा नहीं करना पड़ता है, बच्चा हो जाना पड़ता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो क्या इस किताब को लिखते हुए वैसा ही आपके साथ हुआ?
हाँ, बहुत सी, मतलब ऐसी इतनी कई कई बार मालूम नहीं होता है, जब आप एक किसी याद को टैप करते हैं तो मेमोरी के पीछे कई और मेमोरीज होती हैं। आपको इस बात का इल्म नहीं होता कि जहाँ पे मैं जा रही हूँ वो मुझे और भी अंदर और भी आगे कई और जगहों में भी ले जाएंगी।
हाँ
तो बहुत सी मेमोरीज ट्रिगर होंगी एक मेमोरी से, तो वो एक सिलसिला जो है वो लगातार चलता रहता है।
जी।
मैंने एक्सपीरियंस किया है कि आ, मुझे पता नहीं था कि मेरी बचपन की इतनी मेमोरीज़ मेरे जहन में हैं। पता नहीं था वो लिखते टाइम जैसे एक एक परत खुलती है ना, वैसे जो
सिनेमा का एक एक फ्रेम आंखों के सामने आता हुआ चला गया।
यस एब्सोल्युटली, वैसे हुआ कि बस परतें खुलती गईं और यादें जो हैं वो उभर के आने लग गईं और चलता गया ये सिलसिला। सो,
1981 में लम्हा लम्हा से आपने लेखन की शुरुआत की थी और कविताओं का वो संग्रह जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है, खींचता है।
हाँ, हाँ,
उसके बाद हर दस, दस सालों पर आपकी किताबें दस्तक देती हैं, आती जाती।
हाँ,
देखिए, दस्तक दरबार की ये महफिल है, इसलिए दस्तक शब्द का बार-बार इस्तेमाल भी किया जाएगा। लेकिन आपकी जिंदगी का ये जो शंखनाद रहा, एक तरफ बड़े पर्दे पर अभिनय करना, दूसरी तरफ किताबों में खुद को रचना, बसना और उसको आगे लेकर जाना, ये कैसे हुआ?
आई थिंक ये इसीलिए होता है कि जब कोई आर्टिस्ट अपनी, अ, अपनी पहचान करवाने की ख्वाहिश रखता है तो वो पहचान जो है वो हम कितने किरदार, अ, प्ले करते हैं, हाँ, जीते हैं उनको, लेकिन वो पहचान जो है वो आपकी खुद की नहीं है। वो कोई एक रोल है, फिर कोई दूसरा रोल है, कोई तीसरा, किसी कोई रोल्स लोग पसंद करते हैं, कोई किसी को ये अच्छा लगता है, किसी को दूसरा अच्छा लगता है, but that is not who you are. तो एज अ राइटर हमेशा मुझे ये लगा कि मेरी बात मैं कब कह पाऊँगी, मैं अपने बारे में कब, किस किरदार में, तो वो मैं अपने, अपने आप को कन्वे कर पाऊँगी अपनी बात, अपने मन की बात। तो वो जो है वो रोल मुझे एज अ राइटर, राइटर के रोल ने मुझे वो अपॉर्चुनिटी, वो, अम,
जब हम बचपन में जाते हैं तो जीवन का अलग संघर्ष भी होता है। देखिए, बचपन में क्या आपने कभी कल्पना की होगी कि आप देश की इतनी बड़ी जानी मानी एक्ट्रेस बनेंगी, जो जब, अ, निकलती थी तो उसके बाद मुझे पता है, मैंने उस दौर के तमाम वीडियोस भी देखे हैं, आपके बारे में खूब पढ़ा है कि किस तरह से आपके चाहने वाले दौड़ कर आ जाते थे आपके पास आपसे मुलाकात करने के लिए। उस समय तो इतने मोबाइल फोन भी नहीं होते थे, वरना फिर आपका घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता।
ना,
किस तरह से आप याद करना चाहेंगे उस दौर को?
उस दौर वो बहुत प्यारा दौर था। एक तो थोड़ी सिंप्लिसिटी थी फिल्मों में भी और लोगों में भी। अ, बहुत आसानी से आप किसी भी डायरेक्टर से बैठ के बात कर पाते थे। आजकल, अम, कास्टिंग डायरेक्टर्स ही सिलेक्ट करते हैं, हम अपने पसंदीदा डायरेक्टर के पास, ऐसे मैं ऋषिदा के पास, ऋषिकेश मुखर्जी, बासु भट्टाचार्य जैसे हम लोग चले जाते थे, दादा मुझे आपके साथ काम करना है।
हाँ।
वो वैसा आज का आज अलग है माहौल।
खुद से चले जाते थे कि मुझे काम करना है, फिर उधर से रिप्लाई क्या आता था?
हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं, वो तो फिर उनसे बातचीत होती थी।
ओके।
मैंने तो ऋषिदा के साथ दो फिल्मों में काम किया, गुलजार साहब के साथ काम किया, बासु भट्टाचार्य, बासुदा के साथ। तो वो एक अप्रोचेबल जो थे ये लोग, आज वैसे नहीं हैं, आज माहौल बदला हुआ है। तो मुझे वो दिन अच्छे लगते थे जब एक सिंप्लिसिटी थी, एक डायरेक्टनेस था, और उसमें कुछ मतलब कुछ कॉम्प्लिकेशन नहीं था। सीधे आपने जिससे आप मिलना चाहते आप मिल सकते थे, आप अपने अपनी बात कह सकते थे, और ये सब तामझाम नहीं था। So it was nice, it was nice.
Angoor आपकी कॉमेडी फिल्म थी, एक आ, आपकी जो हिप हिप हुर्रे खेल पर बनी हुई फिल्म थी, और इस तरह से अलग-अलग मायनों को अलग-अलग आयाम देती हुई आपकी फिल्में थी।
हाँ
लेकिन मौजूदा वक्त में हम देख पा रहे हैं कि फिल्में पूरी तरह से बदल गई हैं। आपको लगता है कि जो एक अच्छे लेखकों की क्या कमी हो गई है, या सिर्फ दो चार ऐसे चेहरे हैं जिनके इर्द गिर्द पूरा का पूरा bollywood इस वक्त सिमटा हुआ नजर आता है, और दक्षिण से आई जो फिल्में हैं वो कमाल कर जा रही हैं, तो bollywood के सामने एक बड़ा चैलेंज देख रही हैं क्या आप इस वक्त?
हाँ, नहीं, bollywood में ये नहीं कह सकती कि bollywood थोड़े से चेहरों में आ, ही सीमित है, ऐसा नहीं है। आ, या कोविड के बाद से थिएटर बहुत मार खा गया है, ये तो सब जानते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म ने बहुत से आर्टिस्ट को जन्म दिया है, बहुत से लोगों के के लिए अपॉर्चुनिटीज़ पैदा की हैं और बहुत सा काम मिल रहा है लोगों को। नहीं तो कई कई साल लोग स्ट्रगल करके कई बार वापस चले जाते थे, सालों साल स्ट्रगल करके लोग वापस चले जाते थे कि नहीं हीरो नहीं बन पाए या एक्टर नहीं बन पाए। पर आजकल इतना काम है, टीवी ने स्टार्ट किया था लेकिन ओटीटी ने और भी उसको आगे लेके गए हैं।
मतलब कोरोना का जो आपदा था उसने bollywood के जो छोटे कलाकार रहे हैं जिनको बड़े मौके नहीं मिल पाते थे उनके लिए अवसर दे दिए,
हाँ, अवसर दिए हैं बहुत से। So it's good and bad both.
दोनों।
हाँ, दोनों हैं। थिएटर को देख के थोड़ा सा लगता है कि अरे थिएटर भरा हुआ जैसे पहले होता था वैसे नहीं है, लेकिन आ, हो जाएगा वापस ठीक। This is
आ, आपकी फिल्मों पर मैं और बातें करूंगी, लेकिन उसके पहले चूंकि आपकी बहुत सारी किताबें हमारे पास हैं, एक तरफ अभी a country called childhood मैंने भी पढ़ी है और दर्शक भी उसको पढ़ सकते हैं जो लोग इस वक्त मौजूद हैं, ताकि आपकी ज़िंदगी से हम सीख सकें कि अगर आगे बढ़ना हो तो कैसा संघर्ष रहता है और बचपन में जाना हो तो किस हद तक गुजर जाना पड़ता है।
जी।
इसके अलावा दो और किताब हैं, मैं चाहूँगी लम्हा लम्हा, जो आपकी ये पहली आप बताना चाहेंगी, लम्हा लम्हा, ये उन्नीस सौ इक्यासी में आपने लिखी थी।
हाँ। हाँ, ये पहली किताब है 1981 में पब्लिश हुई और ये पोइट्री की है और ये कविताएँ जो हैं, ये नज़में, ये हिंदुस्तानी में हैं, जिसका मतलब है कि हिंदी और उर्दू का mix. So I call it Hindustani because it is Hindustani.
New York में आपने अपनी पढ़ाई लिखाई कंप्लीट की और लम्हा लम्हा के जो बोल आए वो अंदर से जेहन से वो हिंदी और हिंदुस्तानी में ही आए।
हाँ बिल्कुल।
<laughs> मैं चाहूँगी कुछ ऐसी कविताएँ जो लम्हा लम्हा का हिस्सा है जिसको आप पढ़कर सुनाना चाहें।
ओके, ज़रूर।
1981 में ये किताब आप आपने लिखी थी लम्हा लम्हा, जिसकी कुछ कविताएँ आप हमारे सामने रखेंगी।
हाँ, मैं एक नज़्म पढ़ूंगी।
जी
चलो दूर तक।
ठीक है।
चलो दूर तक अजनबी रास्तों पे पैदल चलें, चलो दूर तक अजनबी रास्तों पे पैदल चलें, कुछ ना कहें। अपनी अपनी तन्हाइयाँ लिए सवालों के दायरों से निकलकर रिवाजों की सरहदों के परे हम यूं ही साथ चलते रहें, कुछ ना कहें।
वाह वाह
तुम अपने माजी का कोई जिक्र न छेड़ो, तुम अपने माजी का कोई जिक्र न छेड़ो, मैं भूली हुई कोई नज्म ना दोहराऊं। तुम कौन हो मैं क्या हूँ, इन सब बातों को बस रहने दें, कुछ न कहें। चलो दूर तक अजनबी रास्तों पे पैदल चलें।
वाह वाह, शानदार। अजनबी रास्तों पर जब हम पैदल चलते हैं तो बहुत सारे अजनबी ऐसे मिल जाते हैं जो ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं। और मुझे यकीनन आपकी फिल्मों की जो फहरिस्त रही है उसमें कई ऐसी कहानियां भी होंगी, कई ऐसे किस्से भी होंगे। अगर आप कुछ और भी सुनाना चाहें तो आपका स्वागत है। लेकिन इसी के साथ एक और सवाल है, आपके पिता लेखक थे, माँ पेंटर,
जी, प्रोफेसर थे अंग्रेज़ी के, आ, इंडिया में भी जब थे अमृतसर में हिंदू कॉलेज में chief, he was head of the department, और अमेरिका में भी पूरी ज़िंदगी उन्होंने इंग्लिश ही पढ़ाई।
आपकी मदर पेंटिंग का शौक था, तो अभी आप एक्ट्रेस बन गई, साहित्य में भी हाथ आजमा लिया, तो आगे चल के पेंटिंग का तो प्लान नहीं है आपका?
मदर पे, पेंट, पेंटर थी, यस। पिताजी, हाँ, पेंटिंग का तो हमेशा रहा है। मेरा एक पेंटिंग का स्टूडियो है हिमाचल में, जहाँ मेरी पूरी जो मेरी प्राइवेट कलेक्शन में मेरी पेंटिंग्स हैं वो परमानेंटली ऑन डिस्प्ले हैं। छोटे से गांव में एक मैंने स्टूडियो बनाया है, वो कभी कुल्लू मनाली जाना होगा तो आप लोग देख पाएंगे उसका। <laughs>
छोटे से गांव में क्यों बनाया आपने?
बस वो मनाली बहुत भीड़ भाड़ वाली जगह है, तो थोड़ा शांत क्वाइट के लिए।
मतलब वहां मुंबई से दूर वहां पर जाके शांति की खोज में पहाड़ों के बीच।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 <laughs> इसीलिए।
अपनी अपनी जिंदगी के कुछ और किताब के पन्ने मैं चाहूंगी आप खोलें, क्योंकि एक से बढ़कर एक तमाम एक्टर के साथ आपने एक्टिंग की है।
जी।
आपके दिल के करीब कौन सी वो फिल्म रही जिसको करने के बाद आपको लगा कि हाँ, मैंने अपनी जिंदगी में जो ख्वाहिशें पाली थी वो इस फिल्म को करने के बाद पूरी हो गई?
अ, मुझे बहुत एक लंबे गैप के बाद एक रोल ऑफर हुआ जब पैंडेमिक चल रहा था और लॉकडाउन था, तो एक छोटी सी फिल्म ऑफर हुई जिसका नाम है गोल्ड फिश। गोल्ड फिश अंग्रेज़ी की फिल्म है और एक मदर और डॉटर की स्टोरी है। मुझे अ, कल्कि कोचलिन के साथ काम करने का मौका हुआ। She plays my daughter. और अ, ये फिल्म हमने कुछ एक 20-22 दिन में अ, लंदन में जाकर के, पहले तो 10 दिन का हमें क्वारंटीन कर दिया गया, कमरे में हम लॉक्ड रहे, उसके बाद 20 दिन शूटिंग करके आए। और मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मेरी जो इंतज़ार था कि मुझे कोई इंटरेस्टिंग रोल मिले, तो वो इंतज़ार का फल जो मुझे मीठा लगा कि <laughs> बिल्कुल फल मीठा मिला।
मीठा रहा वो <laughs> कोरोना काल के दौरान। <laughs> मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, देखिए साहित्य आज तक का ये जो मंच इस वक्त सजा हुआ है, अ, 2016 से शुरुआत हुई, 17, 18, 19 तक बहुत अच्छे से गया, लेकिन कोरोना काल 2 साल ने साहित्य आज तक के मंच की दर्शकों से दूरी बनाकर रखी।
दो साल। हाँ।
एक बार फिर से 2022 में हम एक दूसरे के आमने सामने हैं। ये 2 साल आपकी जिंदगी में किस तरह का बड़ा परिवर्तन लेकर आए? कोरोना काल को आप किस तरह से याद करना चाहेंगी?
म, आ, थोड़ा डेफिनेटली थोड़ा डिप्रेशन भी था, अ, क्योंकि मेरे I lost some very dear close people during ये लॉकडाउन के दौरान।
क्या क्या 2 साल?
लेकिन मैं ये किताब जो मैं 20 साल से लिख रही थी, ये पिछले 2 साल में पूरी हो गई। ये,
ये किताब जो है इसको आप 20 सालों से लिख रही थी।
ये मैं 20 साल से लिख रही थी, कंट्री कॉल्ड चाइल्डहुड। और ये लॉकडाउन के टाइम, क्योंकि और कुछ डिस्ट्रैक्शन नहीं था, तो मैंने बैठ के इसको कंप्लीट किया। तो ये मेरा बहुत बड़ा, मुझे लगता है कि thank God I was able to complete the book. तो अचीवमेंट जैसी फीलिंग होती है।
इस किताब के कुछ ऐसे हिस्से हैं जिसको आप पढ़कर सुनाना चाहेंगी जो आपने लिखा है?
हाँ, मैं पढ़ सकती हूँ।
हाँ,
यस।
deepti naval जी की ये किताब है, अभी हाल ही में पूरी हुई और उसके बाद धूम मचा रही है। उनके बचपन की तमाम यादों को संजोई हुई और, अ, यकीनन आप भी इससे बहुत कुछ सीखेंगे, जानेंगे, इस बात को महसूस करेंगे कि कई बार, अ, जब मुश्किलें हमारे सामने होती हैं, जैसा कि हाल ही में कोरोना काल ने बहुत सारी चुनौतियां हम सबके भीतर पैदा कर दी थी, घर के भीतर सभी रहने के लिए मजबूर थे, लेकिन उस दौरान अगर आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं, जो 20 सालों तक इनकी ज़िंदगी में नहीं हुआ वो इन दो सालों ने पूरा कर दिया। तो अब उन दो सालों में अपने बचपन की यादों को किस तरह से समेट कर ये लेकर आई हैं, उसको जानने और समझने की हम कोशिश करेंगे। और बचपन की बहुत सारी यादें।
चश्मा तो चाहिए होता है तो ना हो तो प्रॉब्लम।
जी। <laughs> हाँ हाँ ठीक है।
मैं किताब की शुरू में ये किताब के बारे में थोड़ा मैं बताऊंगी, थोड़ा मैं बताऊं?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
ये अक्सर लोग पूछते हैं कि आपने ऑटोबायोग्राफी क्यों नहीं लिखी, आप फिल्मों में कैसे आई, कैसे करियर बना, कैसे कब शुरू हुआ, ये सब सारा। तो मुझे आ, हमेशा दिलचस्पी रही कि मैं एज अ राइटर मैं कोई ऐसी किताब लिखूं, मेमोर हो, जिसमें रिकॉर्ड, मतलब ऑटोबायोग्राफी में ऐसा भी होता है कि you are keeping a record of your achievements, what you did, your difficulties, your highs, your lows, वो सारा। लेकिन इसमें ये बहुत विजुअल है किताब, तो विजुअल होते हुए, because थोड़ा सा सिनेमैटिक मेरा भी अंदाज़ रहा है, मेरी पोइट्री में भी बहुत इमेजरी स्ट्रॉन्ग रही है, तो मैं विजुअल सिनेमैटिकली लिखना चाहती थी। तो उसका एक नमूना छोटा सा है जो मेरी सबसे पहली मेमोरी, जो मैं तीन साल चार साल की थी, तो मेरी जो सबसे first memory of my life, मैं वो पढ़ूंगी।
अपने आप किताब के पन्ने पलट रही हैं, मुझे ऐसा अब ज़हन में आ रहा है, ऐसा तो नहीं कि इस फिल्म पे, इस किताब पे आप चाहती हैं कि फिल्म बनाई जाए?
नहीं, मैं एज अ राइटर मेरा शौक़ है कि ये किताब मुझे एज अ राइटर समझने के लिए लोग पढ़ें, तो वो उसका जो <laughs> thank you.
<laughs> ठीक ठीक है।
तो ये पहली मेमोरी है चार साल की उम्र की। इस प्रोलॉग है, इसका टाइटल है the dance of songs, the dance of songs. It's getting dark in the city of Amritsar. Shops are shutting down, street lamps come on, casting dim yellow pools of light. Rickshaws and bicycles hustle to make their way home. A handcart loaded with gunny bags wobbles down the street. Even Dwarka's kite shop is winding up. The old Sardar tailor pulls his rickety shutter down, gets on his bicycle and pedals away. Shani's voice can be heard. She's urging her buffaloes home. Grubby little boys, the mochis, play outside in the gully, and behind the threshold of the phatak, the big iron gate, two little sisters, Bobby and Dolly, go about their lives.
This scene seems like it was hundreds of years ago, but it actually dates back to 1956. It's one of my earliest memories in which I'm nearly four years old. It's the street I remember the most, the street on which I lived. A little girl darts out of her house crying, I want to go to my mama. Come back, shouts my Sardi, my nanny, from inside the gate. No, I want to go to my mama. Your mama has gone to the cinema. Now you get back in here. I will also go to the cinema, she retorts and runs down the street. Suddenly, something stirs in the air. There's a muffled grunt in the sky and the breeze changes. The sky turns red. Tin sheds begin to flap and rattle. The smell of wind on earth. It's a dust storm. Stray pieces of paper littering the ground outside the bookbinder's shop fly up and float in the air. Bicycles fall in a slow, studied motion along the wall of the cinema hall. The wooden shutter of Gyan Halwai's shop tilts and slips out of its clamp. He stands with his arms outstretched, holding it with all his Malai lassi strength against the wind, his lungi threatening to fly off. <clears throat> A rickshaw puller pedals backwards and sideways. The world, the world seems to slant at the edges. Dust storms the streets. My Sardi's voice cuts through the mayhem. Stop, I say. Get back, girl, it's dark. The girl is not coming back. She runs all the way to the end of the street and suddenly finds herself in the middle of Katra Sher Singh Chowk in front of Regent Talkies, surrounded by huge cinema posters. The posters begin to tear from the whiplash of the wind. Sir, sir. Faces of actors and actresses fold up and slap against the dry whitewash of the decrepit cinema hall. Unable to keep her eyes open from the dust, wind, and tears, the little girl hides her face in her sleeve. At her feet swirl particles of dust, torn scraps of paper, bright orange and pink trimmings from the tailor's shop, and gather momentum. She stands still for a while, watching the little merry-go-round around her dotted rubber booties until her fa- eyes fall upon something. Across the street, the plot wala is doing a tandav. कोई कोई जानते हैं आप में से प्लॉट वाले हुआ करते थे?
प्लॉट होते थे फिल्मों के। अच्छा, I'll, I'll just read. Across the street, the plot wala is doing a tandav. He's the skinny man who sells little leaflets with the plot and songs of Hindi films printed on them. A strong gust whisks away the sepia-colored leaflets from his hands and flings them into the wind. They soar in the air, going up and up in circles, dodging the poor man's attempts to retrieve them. Tossed into the wind, the yellow sheets somersault, now diving to his feet, now rising as if in sudden applause. He leaps and plunges by the side of the road, slapping his arms around, hurling himself at the musical notes. One leaf slips into two and two into four, till the songs dance above his gaunt, lanky frame. He dances with the songs, the poor plotwala, trying in vain to hang on to his only means of livelihood as it slips away into grainy air. No one notices the little girl as she stands in the middle of the chalk, enthralled by the dance of songs, her large eyes filled with tears, but she forgets to cry. There you are, Marjani. My Sardi steps forward, scoops me up in one sweeping movement, lodges me onto her hip, and strides down the street, puts me back inside the house where I belong. As we enter, my grandmother rises from a chair, pointing a finger at me. No little girls from good homes ever go out to cinemas on the street. Thank you.
जोरदार तालियां हो जाएं। और आपकी, अ, आपने जो लाइनें पढ़ी हैं उसको देख के विजुअल हमारी आंखों के सामने तैरता हुआ, और मुझे लग रहा है कि bollywood के जो निर्माता निर्देशक होंगे आपकी किताब को लेकर जाएंगे कि अगली फिल्म अब इसी पर बनानी है, क्योंकि इसके आगे की स्टोरी यकीनन बहुत इंटरेस्टिंग होगी।
Thank you. आया ना?
अ, लेकिन इसी के साथ ही साथ बचपन की कहानी आपकी किताब में है, लेकिन जिंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव भी रहे और आपको देखकर मुझे वो लाइनें भी या, याद आ जाती हैं।
जी।
कैसे कैसे तंग रास्ते जिन पर ये जिंदगी चली है, जितना आगे बढ़ते जाओ होती उतनी तंग गली है।
Very nice, beautiful.
अपनी जिंदगी को आप किस तरह से हमारे दर्शकों के सामने रखेंगी? deepti naval क्या हैं? एक शानदार अदाकारा, एक साहित्यकार, एक कवित्री या कुछ और जो अभी सामने आना बाकी है?
मैं, मैं यही कहूँगी कि मुझे एज अ क्रिएटिव आर्टिस्ट ही परसीव किया जाए, जिसको जब को जो भी मीडियम मिला है अपने आप को एक्सप्रेस करने की कोशिश की है।
चाहे वो पेंटिंग के ज़रिए हो, एक्टिंग तो हमेशा बचपन से ही शौक़ था। इस किताब में आप पढ़ेंगी कई जगह जगह ऐसी मोड़ आए जब मैंने डिसाइड किया कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं उस पर्दे पर होंगी और ये सब लोग जो है ना मेरे साथ बैठे ये मुझे देख रहेंगे, देखेंगे।
और बचपन का वो ख्वाब कामयाबी में तब्दील भी हुआ।
सो <laughs> बिल, बिल्कुल हुआ।
बिल्कुल।
तो I would like to be seen as a creative artist, जो जिसे हमेशा तलब रही है अपने आप को एक्सप्रेस, एक किसी भी मीडियम के ज़रिए अपने आप को एक्सप्रेस करने की। तो पेंटिंग हो, राइटिंग हो, राइटिंग मेरे दिल के बहुत करीब है, क्योंकि उसमें मैं कई बार ऐसा हुआ है कि मैंने कोई पेंटिंग बनाई है कोई आइडिया कन्वे करने के लिए, लेकिन उसके बाद भी मुझे लगा कि नहीं, मुझे इसे लिखना पड़ेगा। I have to, I have not said what I wanted to say, जो कहना चाह रही थी वो बात अभी पूरी नहीं हुई है, तो मैंने उसके बाद पोएम भी लिखी है। एक पोएम जिसका नाम है ब्लैक विंड, जो वो किताब है अंग्रेज़ी की, Black Wind and other poems.
यस, अभी किताब है, बिल्कुल।
वो पहले ब्लैक विंड एक पेंटिंग थी, फिर वो बात पूरी हुई नहीं, तो इसलिए उसके ऊपर एक चार सफ़े की पोएम भी लिखनी पड़ी।
किताबों पर हम फिर से दोबारा आएंगे, एक बार फिर से फिल्मों की दुनिया में ज़रा वापस लेकर चलते हैं आपको।
हाँ ज़रूर।
उस दौर की कई सुपरहिट फिल्में आपने दी थीं, सबसे ज़्यादा दिल के करीब कौन सी फिल्म रही और उस समय जितने भी आपके समानांतर दूसरी एक्ट्रेस थीं, कौन सबसे ज़्यादा आपको भाता था? या अभी एक प्रतिस्पर्धा का दौर भी देखने को मिलता है जब एक दूसरे को लेकर बड़ी सारी आलोचनाएं मौजूदा दौर में तो होती ही हैं, क्या उस समय भी इस तरह का कुछ वाकया जो आप शेयर करना चाहें?
हाँ। हाँ। हाँ, ऐसे लोग थोड़ा सा जिसको कहते हैं ना कि you are you envy somebody's talent or success, uh, not jealous, not jealous, but envious, because envy is a good healthy uh, emotion because you try to achieve that. तो वो थोड़ा बहुत होता था उस ज़माने में भी, लेकिन ऐसे ब्लेटेंटली किसी को रन डाउन करना, तू और मैं, तू तू, ऐसा कभी होता नहीं था।
सबसे ज़्यादा किसके साथ रहा आपका?
People didn't had more grace, had more लिहाज, और एक हेल्दी कंपटीशन के मेरी पसंदीदा एक्ट्रेसेस थी स्मिता पाटिल और शबाना आज़मी।
okay.
तो ये दो ये मैं बहुत मानती थी, और मुझसे मेरे दौर से पहले की जो एक्ट्रेसेस रहीं उनको ही तो मैं पूजा ही करती थी। जैसे मीना कुमारी रही, मैंने मीना जी के ऊपर कई पेज लिखे हैं इस किताब में। बचपन में मुझे मीना कुमारी ही अच्छी लगती थी, लेकिन बाद में जैसे जैसे आपको एक्टिंग के बारे में समझ होने लगी, आप अच्छी एक्टिंग पहचानने लगी, तो I started admiring people like Nutan, Nargis ji, Waheeda Rehman, एंड लेटेस्ट मतलब लास्ट में मैंने डिस्कवर ये भी किया कि मधुबाला भी कमाल की एक्ट्रेस थी। You know कई एक उनका हाँ।
जिनका नाम हाँ, फेस एक्सप्रेशन मुझे लग रहा है कि आप उनके चेहरे का जो एक्सप्रेशन था उस पर कुछ कहना चाहती थी।
नहीं नहीं वो डिटेल में जाने नहीं <laughs> नहीं मैं मैंने उनका एक सीन देखा गुरुदत्त जी के साथ और मैं तो बिल्कुल मतलब फ़ैन हो गई मधुबाला की because उससे पहले क्या है ना लोग मधुबाला जी को सिर्फ उनकी ब्यूटी के लिए ही ज़्यादा जिक्र करते हैं but she was very good very good as an actor also.
जानते थे, हाँ। कुछ यादें उनसे जुड़ी हुई जो आप बताना चाहें?
हाँ वो मेरी किताब में है।
हाँ, किताब पढ़नी पड़ेगी फिर उसके लिए।
<laughs> पढ़नी तो पड़ेगी।
दो चार लाइनें आप बता दें, बाकी किताब में फिर दर्शक ढूंढ लेंगे।
<laughs> ठीक है मैं बताती हूँ। मेरी जिस सड़क पे हम हमारा घर था बहुत लंबा चौड़ा चार फोर फ्लोर्स एंड कई सीढ़ियाँ और कई टेरेसेस इस तरह का घर था। जब हम रात को छत पे ही सोते थे तो मैंने 19 साल आसमान को ही देख देख के ड्रीम करते करते ही बिताए रात को छत पे सो के। तो हमारी जो सड़क थी उसके इस मोड़ पर एक एक मोड़ जहाँ पे मैं भाग के चली जाती हूँ चार साल की उम्र में और वहाँ वो प्लॉट वाला बैठता है तो वो जो रीजन टॉकीज़ वाला मोड़ था वहाँ उसके अक्रॉस एक प्रिंटिंग प्रेस था जिसमें full life photograph of Madhubala वो लगी रहती थी और वो मैंने पूरे बचपन वो ही तस्वीर को को देखा।
ओ, देख के,
हाँ तो वो मुझे Madhubala was the first cinema personality. मैं नहीं जानती थी कि कौन है, लेकिन जब फागुन देखी पहली फिल्म तो फिर समझ में आया कि अच्छा वो जो लड़की uh, वो प्रिंटिंग प्रेस के दरवाजे पे uh, वहाँ खड़ी रह के मुस्कुराती हैं वो she is this great star.
हाँ, मधुबाला।
<laughs>
Shabana Azmi का भी आपने जिक्र किया कि आप उनकी भी प्रशंसक रही हैं, वो भी कमाल की अदाकारा हैं।
जी जी बहुत बढ़िया।
आजकल खुलकर, आजकल नहीं, मुझे लग रहा है बीते चार पांच सालों में राजनीतिक मुद्दों पर बहुत बोलती हैं वो। आपने कभी सुना शबाना जी, शबाना जी को?
अच्छा थोड़ा बहुत तो मैं जानती हूँ कि उनका आ,
जावेद अख्तर साहब, शबाना आजमी,
नहीं, she was always an activist. हाँ, लेकिन because I don't follow political comments because मुझे लगता है कि ये they create some rough edges in our in our creative world. तो वो एक अलग किस्म की पर्सनालिटी होनी चाहिए, होती हैं जो इन मुद्दों पे, जो पॉलिटिकल मुद्दे हैं उनके ऊपर हर वक्त कमेंट करना और अपना ओपिनियन देना। मैं बहुत खामोश रहना पसंद करती हूँ इन बातों में because मुझे पूरी जानकारी नहीं होती तो इसलिए मैं कमेंट हमेशा अपना रिजर्व, चाहे कुछ फील भी करती हूँ तो मुझे लगता है do I know enough, if I don't know enough I should be quiet. तो मैं इसलिए नहीं कमेंट करती। बट जो लोग जानते हैं, जो लोग बहुत इन चीज़ों को फॉलो करते हैं, पढ़ते हैं, पूरा ट्रैक रखते हैं, तो फिर उनका बनता है कमेंट करना या अपना ओपिनियन।
सोशल मीडिया पर हैं आप?
और सभी लोग सोशल मीडिया पर अपना ओपिनियन दे रहे होते हैं, मैं नहीं देती हूँ।
आप देती हैं? <laughs> क्यों?
नहीं, मैं सिर्फ अपना क्रिएटिव जीवन जो है वही शेयर करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ लोग उसी को याद रखें बस।
सोशल मीडिया से मौजूदा वक्त में दूरी क्यों? क्योंकि यहाँ पर जितने लोग मौजूद हैं, अ, शायद ही कोई ऐसा मिलेगा जिसने अपने आप को सोशल मीडिया से दूर करके रखा हो।
नो, बट देखिए ना, सोशल मीडिया को आप किस तरह से यूज़ करते हैं वो भी आपका पर्सनल चॉइस है। If you just want to be want कि लोग आपको सही तरीके से जानें, तो आप अपना जो भी, अ, अपना रियल सेल्फ जो है वो आगे रखते हैं और आप वो शेयर करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा न्यूज़ में रहें तो आप हर चीज़ पर कमेंट करेंगे, कुछ भी हो जाए कहीं।
क्या ऐसी कुछ आदतों वाली अदाकारा हैं अभी?
नहीं, मैं I don't know, मैं फॉलो ही नहीं करती हूँ।
नहीं करती हैं।
नहीं, तो इसलिए मुझे, पर मैं, मुझे इतना पता है कि कभी-कभी कुछ चीज़ें पॉपअप करती हैं मेरे फ़ोन पे, और उसने फ़लाँ ने ये कहा और फ़लाँ ने वो कहा, तो I don't think I, I go there and try, but I like to know कि न्यूज़ वर्ल्ड में क्या हो रहा है।
हाँ,
न्यूज़ से मुझे वो, मैं अपने आप को, अ, फेमिलियर रखना चाहती हूँ, to, to stay well informed, मोटी-मोटी जो बातें हैं, but, uh, I don't get into the nitty gritty.
जोड़। अ, कार्यक्रम के आखिरी हिस्से में हम लोग जा रहे हैं काफ़ी तेज़ी से। अब ऐसे में दो महत्वपूर्ण सवाल। अ, एक तो जो युवा पीढ़ी इस वक्त यहाँ पर बैठी हुई है, अ, उसके लिए आपकी क्या सलाह होगी, और उसके बाद मैं अगला सवाल पूछूँगी।
हाँ,
पहले यहाँ पर बड़ी तादाद में, अ, जो नई जनरेशन है वो आपको सुन रही है, उनको क्या सलाह देना चाहेंगे आप?
तो एक तो मैं ये बात कहना चाहूँगी कि सलाह देना ही मुझे लगता है कि मैं थोड़ी सी एम्बेरस्ड होती हूँ कि to, to tell somebody else how to live their lives, क्योंकि मैंने हमेशा जीवन अपने तरीके से जिया है। तो मैं यही कहूँगी कि अपनी कन्विक्शन के, अम, स्ट्रेंथ पर आप अपना जीवन जिएं। उसमें बहुत से ऑड्स आएँगे और डिफ़िकल्टीज तो आएँगी ही, तो don't lose heart, heart. वो आपका जो भी ड्रीम है उसको फॉलो करें, क्योंकि फाइनली जब आप अपनी ज़िंदगी पे पीछे मुड़ के देखेंगे तो आपको ये लगना चाहिए कि हाँ, मुझे मेरे लिए जो इम्पोर्टेंट था मैंने मैंने उसी को चेज़ किया, मैंने उसके लिए जिया। तो उसमें आप, उसमें कई तरह तरह की चीज़ें आ जाती हैं। उसमें आपके not only your personal selfish dreams of achievement, उसमें आपके घर वाले, आपके माँ बाप, आप अपने बुज़ुर्गों को किस तरह से, किस दर्जा, क्या दर्जा देते हैं, उनकी कैसे देख रेख करते हैं, उनके लिए आपके दिल में क्या श्रद्धा है और किस तरह से आप उनका योगदान आइडेंटिफाई करते हैं कि नहीं, कि हमारी ज़िंदगी में उन्होंने क्या दिया है, उसको सोच के चलिए। उसको डोंट थिंक कि I want to live my own way, ये कहना तो आसान है, बट उसमें कितने लोगों का, स्पेशली आपके पेरेंट्स का, मेरी किताब तो it's like a love letter to my parents, तो मैं तो यही कहूँगी कि या उसका पूरा ध्यान रखें और then follow follow your dreams.
मतलब अपनी परंपरा का, अपने संस्कारों का हमेशा ख्याल रखें। नई पीढ़ी नई पीढ़ी मोबाइल में कुछ ज़्यादा लगी रहती है और किताबों से उसकी दूरी बढ़ती हुई चली जा रही है।
हाँ, ये ये बहुत
ये जो खाई है इसको कैसे पाटा जाए?
किताबें पढ़ें प्लीज़। मेरा मैं तो because it's something that stays much deeper and longer. Social media आपने देखा होगा, कमेंट आया, पढ़ा गया और रिप्लेस होता रहता है, कुछ और चलता रहता है। You don't really remember, you don't really get impacted. Yes, you do get impacted when you listen to, जैसे अभी हम प्रोग्राम ये जो हुआ सुन रहे थे, तो हम सुन रहे हैं, कई चीज़ें आपके मन में घर कर जाती हैं, दिमाग में बैठ जाती हैं, लेकिन किताबों की अपनी जगह है। सोशल मीडिया की अपनी आज जगह बन चुकी है, I am not negating that, लेकिन किताबों की अपनी ही जगह है। और वो जो आ, बहुत अरसे तक आपके साथ चलती हैं, आप मुड़ के देखें तो आप कह सकते हैं इस किताब ने मेरी लाइफ में मुझे, it gave me a turning point. ये आप सोशल मीडिया को लेकर नहीं कह सकेंगे शायद।
सोशल मीडिया पर जो आप देखते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं, वो क्षणिक होती है, कुछ देर के बाद आप भूल जाएंगे, लेकिन जब आप किताबों के पन्ने पलट कर देखेंगे तो वो जीवन भर आपका साथ नहीं छोड़ेंगी और हमेशा मार्गदर्शन करेंगी। चलते चलते जब ये गाना आया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, उसके बाद तो न जाने कितने लोगों ने मोहब्बत कर ली होगी आपसे।
<laughs> बहुत बस वो जावेद साहब को क्रेडिट दे दीजिए जिन्होंने गाना <laughs> लिखा और जगजीत साहब ने जो गाया।
इस याद के साथ हम अपने कार्यक्रम को विराम देंगे।
So I just happen to be the face on the screen, but ये इमोशन कहीं और से आया और बन गया हम लोगों का। <laughs> Thank you, thank you,
बहुत बहुत शुक्रिया deepti naval जी आज तक साहित्य के इस मंच पर आने के लिए और इतनी खूबसूरत यादों से, बातों से हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन करने के लिए बहुत धन्यवाद आपका।
thank you, thank you Chitra, thank you, thank you all of you, thank you.